Hello everyone, as you know that we are on chapter second of bio of class 11th और uh, हमने जो पढ़ा अभी तक uh, वो टॉपिक में सबसे इम्पोर्टेंट था five kingdom system which is given by Whittaker, R H Whittaker. उसमें Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia के कैरेक्टर्स पढ़े, डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर्स पढ़े। लास्ट वीडियो में हमने फंगाई और प्लांटिया एनिमेला के बारे में पढ़ा। प्लांटिया और एनिमेला, प्लांटिया को हम थर्ड चैप्टर में और डिटेल में पढ़ेंगे, वेयर एज प्लांटिया एनिमेला को हम फोर्थ चैप्टर में पढ़ेंगे और प्लांटिया को सॉरी थर्ड चैप्टर में पढ़ेंगे डिटेल से। ओके, आज हमारा एक ख़ास टॉपिक है। एक ख़ास टॉपिक में एक ऐसे फैक्टर को रखा गया है जो ना तो लिविंग है ना नॉन लिविंग, अभी तक उसकी कैटेगरी नहीं बताई गई है, तो हम उसके अंदर ले रहे हैं। और ये ऐसा फैक्टर है जो होस्ट सेल के अंदर रह के होस्ट सेल की मशीनरीज को अपने लिए यूज़ करता है, अपनी डुप्लीकेशन के लिए यूज़ करता है, अपने आप को मल्टीप्लाई करने के लिए यूज़ होता है, लेकिन होस्ट बॉडी के बिना ये अपने आप को मल्टीप्लाई नहीं कर पाता और नॉन लिविंग की तरह रहता है। तो आ, लेकिन इसमें जेनेटिक मटेरियल भी हैं। तो आज हम ले रहे हैं वायरस और दूसरा viroid, prions and lichen. Lichen actually पढ़ चुके हैं हम, लेकिन अभी हम जो टॉपिक ले रहे हैं that is the virus. Okay, हम कॉमन कोल्ड से सफ़र हुए हैं, फ्लू से सफ़र हुए हैं, एड्स से सफ़र हुए हैं, these are due to virus. Okay, virus का खुद का मैकेनिज्म नहीं होता, इसकी खुद की बॉडी के अंदर डुप्लीकेट होने की कैपेबिलिटी नहीं होती, लेकिन जेनेटिक मटेरियल है इनमें। इनको डुप्लीकेट होने के लिए, इनको अपनी बॉडी को एक मल्टीप्लाई होने के लिए एक होस्ट सेल चाहिए। ओके, तो वायरस को Classification में विटेकर ने कोई जगह नहीं दिया। Virus did not find any place in the classification since they are not truly living. ये लिविंग नहीं है because ये क्या करते हैं, इनका जो सेल है, है ना, uh, अगर हम देखें तो ये ऑर्गेनिज्म के खुद का सेल भी नहीं है, that have a cell structure इनका, those organism, तो virus is non cellular organism. Actually virus के सेल मेम्ब्रेन या सेल वॉल इस तरीके की स्ट्रक्चर नहीं होती, ओनली इनमें न्यूक्लियस होता है और इनके जेनेटिक मटेरियल होता है। uh, अलग-अलग तरीके के वायरस होते हैं। uh, एक वायरस में आपको डायग्राम बता रही हूँ और उसका स्ट्रक्चर बताती हूँ पहले। टोबैको मोज़ेक वायरस जो तंबाकू की पत्तियों में होता है, टोबैको के पत्तियों में, तो टोबैको मोज़ेक वायरस का पहले हम डायग्राम देखते हैं और उससे उसके स्ट्रक्चर पढ़ते हैं। देखिए, पहले मैं बता दूं आपको कि वायरस का हम पढ़ रहे हैं कि उसकी आउटर सेल मेम्ब्रेन नहीं होती। इसका मतलब आ, क्या न्यूक्लियस नहीं होती? न्यूक्लियस इनमें होती है। इनमें सिर्फ न्यूक्लिक न्यूक्लियस की स्ट्रक्चर ही होती है और वो भी प्रोटीन की बनी हुई एक स्ट्रक्चर होती है और उसके अंदर जेनेटिक मटेरियल होता है आरएनए या डीएनए। ओके, अब सिंगल हेलिक्स भी हो सकता है, डबल हेलिक्स भी हो हो सकता है। प्लांट में सिंगल हेलिक्स आरएनए पाया जाता है, वेयर एज एनिमल में सिंगल हेलिक्स या डबल हेलिक्स, है ना, आरएनए और डीएनए पाया जाता है। एड्स से होने वाली कई बीमारियों के बारे में आप जानते ही हैं। ह्यूमन बीइंग में mumps, small pox, influenza, AIDS, और जो प्लांट में होती हैं उनमें टोबैको मोज़ेक वायरस होती है, रोलिंग लीफ, कर्लिंग, येलो होना, वीन्स क्लियर नहीं दिखाई देना, बौनापन, ड्वार्फिज्म, स्टंट ग्रोथ, ग्रोथ रुक जाना, ये सब वायरस के कारण होने वाली कुछ बीमारियां हैं। ओके, तो वायरस क्या करता है, it use the machinery of the host cell to replicate themselves. अपने आप को रिप्लिकेट करने के लिए ये होस्ट सेल का इस्तेमाल करता है और होस्ट सेल को मार देता है और अपने जेनेटिक मटेरियल को उनके एक्चुअली न्यूक्लियस के अंदर अपने जेनेटिक मटेरियल डाल देता है और उनके जेनेटिक मटेरियल के साथ अपने जेनेटिक मटेरियल को कंबाइन कर लेता है और उन पे अपना अधिकार कर लेता है, है ना। तो उन पे अपना अधिकार, तो वो वायरल हो जाते हैं। वो सेल, उन सेल की खुद की मशीनरी ख़त्म हो जाती है, लेकिन वो एक्ट करते हैं वायरस को रिप्लिकेट करने में। ओके, तो अभी तक वायरस को लिविंग या नॉन लिविंग ऐसा दोनों में ही गिनती नहीं की गई, क्योंकि होस्ट सेल के अंदर ये लिविंग की तरह एक्ट करता है और होस्ट सेल के बाहर ये नॉन लिविंग की तरह एक्ट करता है। ओके, वायरस का मतलब ही होता है पॉइजन या venom, poison fluid. Okay, poison fluid. तो इसको डायग्राम से एक बार देख लेते हैं इनकी स्ट्रक्चर को। ओके, इनकी स्ट्रक्चर जेनेटिक मटेरियल जो होती है वो एक्चुअली प्रोटीन की बनी हुई होती है, प्रोटीन की बनी हुई कैप्सीड, प्रोटीन की बनी हुई कैप्सीड जो आरएनए को, आरएनए को, आरएनए के साथ अटैच रहती है, आरएनए को प्रोटेक्ट करती है। ओके, और जो उसके स्मॉलर यूनिट होती हैं उनको कैप्सिमर्स कहते हैं। तो डायग्राम देखते हैं हम। तो ये टोबैको मोज़ेक वायरस का एक डायग्राम है। ये इनके जेनेटिक मटेरियल आरएनए है और आरएनए को प्रोटेक्ट करने के लिए ये प्रोटीन के बने हुए खूब सारे स्ट्रक्चर जिसको कहते हैं कैप्सीड, और इसके एक एक यूनिट, एक यूनिट को कहते हैं कैप्सोमर्स। ओके, ये न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लिक एसिड दो तरीके के होते हैं, आपको पता ही है, RNA and DNA. Nucleic acid को प्रोटेक्ट करके रखता है। टोबैको मोज़ेक वायरस में चूंकि प्लांट वायरस है, आरएनए होता है। ओके, अब ये फॉर्म किसी भी तरीके का पाया जा सकता है। हेलिकल, ये हेलिकल है, है ना, और पॉलीहेड्रल ज्योमेट्रिकल शेप, ये है बैक्टीरियोफेज। बैक्टीरिया, बैक्टीरिया से भी छोटे होते हैं वायरस।
ठीक है, वायरस को बैक्टीरिया से भी छोटे होते हैं। जब फिल्टर, जो फिल्टर, जिस फिल्टर से वायरस नहीं निकल पा रहे, सॉरी बैक्टीरिया नहीं निकल पा रहे थे, वायरस उस फिल्टर से भी पार कर गए। इसीलिए बहुत छोटे, ये वायरस से भी छोटे हैं। तो वायरस को इन्फेक्ट करना, बैक्टीरियोफेज स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरिया को virus, bacteria is invade by virus, वो स्ट्रक्चर है bacteriophage. Bacteria is invaded by virus, that is ये स्ट्रक्चर है। तो ये पॉलीहेड्रल, इनके पॉलीहेड्रल भी हो सकता है, स्पाइरल भी होता है, स्ट्रक्चर कैसा भी होता है। तो वायरस का मतलब ही होता है वेनम या पॉइजन। ये पॉइजन फ्लूइड का नाम दिया, वेनम, वायरस का मतलब ही होता है वेनम यानी poison, poisonous fluid. Okay, Ivanovsky ने आ, कहा कि ये बहुत छोटे, बहुत ही तंबाकू के, तंबाकू में सबसे पहले इसको खोजा था इवानोव्स्की ने, तंबाकू के पत्तों में, टोबैको के पत्ते में टोबैको मोज़ेक वायरस को सबसे पहले खोजा था इवानोव्स्की ने। उन्होंने कहा ये बैक्टीरिया से भी छोटे हैं, क्योंकि बैक्टीरिया प्रूफ जो फिल्टर है उससे भी ये पास हो जा रहे हैं, तो ये बैक्टीरिया से भी छोटे हैं। और जो आ, आ, एक और साइंटिस्ट थे M W Beijerinck, M W Beijerinck, उन्होंने ये बताया कि जो इन्फेक्टेड पत्ते हैं उनसे निकलने वाला जो एक्सट्रैक्ट है, जो उनसे निकलने वाला फ्लूइड है, वो हेल्दी प्लांट को भी बीमारी फैला रहा है। ओके, तो उस फ्लूइड को नाम दिया गया कॉन्टेजियम वाइनम फ्लूइड। उस फ्लूइड को क्या नाम दिया गया? कॉन्टेजियम वाइनम फ्लूइड नाम दिया गया उसको। ओके, डब्ल्यू एम स्टेनली ने ये शो किया कि वायरस प्रोटीन का बना हुआ है, वायरस के जो क्रिस्टल है वो प्रोटीन के बने हुए हैं। आ, तो ये crystalline consist large protein and they are insert outside their specific host and virus is obligate parasite. असल में ये एक इस इसको रिप्लिकेट करने के लिए एक होस्ट बॉडी चाहिए, होस्ट सेल चाहिए वायरस को, और होस्ट चाहिए। अगर कोई भी ऑर्गेनिज्म किसी के अंदर घुस के और फिर उसको यूज़ करता है उसे पैरासाइट कहते हैं। तो ये पैरासाइट के तौर पे अपना न्यूट्रिशन लेता है। ओके, तो ये क्या है? ऑब्लिगेट पैरासाइट है। ओके, अल्पजीवी थोड़े समय के लिए रहता है और ये किसी भी होस्ट बॉडी इसको चाहिए, कोई भी होस्ट बॉडी चाहिए इसको रिप्लिकेट होने के लिए। ओके, और ये एक प्रोटीन का बना हुआ है, जो मैंने आपको बताया प्रोटीन का स्ट्रक्चर कैप्सीड, और एक यूनिट को कहेंगे कैप कैप्सो सॉरी एक यूनिट को कहेंगे इसको कैप्सोमर्स, और ये जेनेटिक मटेरियल न्यूक्लिक एसिड को क्या करता है? प्रोटेक्ट करके रखता है। ओके, तो ये है हमारा, और इससे होने वाली बीमारियाँ हमें पता ही है, मैंने आपको बताया, तो बीमारियाँ पूछी जाती हैं, आप याद रखिएगा। आ, ये जेनेटिक मटेरियल आरएनए भी हो सकती हैं, डीएनए भी हो सकती हैं, single helix RNA, double helix RNA, single helix DNA और डबल हेलिक्स आरएनए भी हो सकती हैं। प्लांट में सिंगल हेलिक्स आरएनए वायरस का प्रोटीन, न्यूक्लिक प्रोटीन मिलता है, जबकि एनिमल में सिंगल या डबल हेलिक्स आरएनए और डीएनए मिल सकता है। ओके, बैक्टीरियोफेज में ये bacteriophage double strand DNA virus usually मिलते हैं। ओके, नेक्स्ट टॉपिक इनसे भी छोटा, वायरस से भी छोटा, ओके, वायरस से भी छोटा और उनमें प्रोटीन का, आ, इस तरीके का प्रोटीन का, आ, जो लेयर है वो नहीं पाया जाता, प्रोटीन का लेयर नहीं पाया जाता, उससे भी छोटा दिखने वाला स्ट्रक्चर कहलाता है वायरॉइड। तो नेक्स्ट ले रहे हैं हम topic viroid. Okay, then virus are not truly living, non cellular, they are non cellular organism. Uh, they infect a cell and use the machinery of host cell to replicate themselves by killing the host cell. It contains genetic material also. It also contains genetic material. Plant are infected by single strand RNA and animal are infected by single or double strand RNA or DNA. Structure में आप लिख सकते हैं, मैंने बताया जैसा कि स्ट्रक्चर में, अ, genetic material are protected by, uh, a crystalline protein structure known as, uh, capsid. Capsid, uh, the single unit of capsid is known as, uh, capsomers. Okay, now we are on viroid. Viroid जो वायरस से भी स्मॉल होते हैं, uh, इसको सबसे पहले वायरॉइड को देखा था टी ओ डैनियर, डाइनर ने, टी ओ डाइनर। तो हम ले रहे हैं वायरॉइड। ओके, देखिए, अ, टी ओ डाइनर ने इसको डिस्कवर किया, तो लिख देते हैं T O Diener discovered it. Okay, आ, एक नया इन्फेक्टिव एजेंट देखा उन्होंने जो वायरस से भी छोटा था, आ, और इसके वजह से एक बीमारी का पता लगाया, potato spindle tuber. Potato spindle tuber, आ, के अंदर जो वायरस पाए गए वो वा-, बहुत वायरस से भी छोटे थे, उनको नाम दिया गया वायराइड। आ, इसमें, it was found to be free of RNA. इसमें देखा गया कि इसमें प्रोटीन की कोट बहुत कम है और आरएनए फ्री है। और, और देखा गया तो आरएनए जो वायरॉइड का था उसका मॉलिक्यूलर वेट बहुत ही कम था वायरस की तुलना में, इसलिए इसको नाम दिया गया वायराइड। वायरस की तुलना में इसकी आरएनए का जो मॉलिक्यूलर वेट था वो बहुत कम था, प्रोटीन का जो कोड था वो भी इसमें बहुत कम था, और, अ, कई तो, अ, they are found to be free RNA.
ओके तो ये था viroid which is more smaller than virus, molecular weight भी इसका कम था। ओके नेक्स्ट है प्रियोन्स। प्रियोन्स देखिए मॉडर्न साइंस में आ, कुछ ऐसे डिजीज़ का पता चला जो चिकित्सा में आ, कुछ ऐसे फैक्टर्स जिसकी वजह से इन्फेक्टिव न्यूरोलॉजिकल डिजीज़ हुआ। आ, एक फैक्टर जो फोल्डेड प्रोटीन जो वायरस की तरह दिखता था, वायरस की तरह दिखने वाला जिसके पास फोल्डेड प्रोटीन था, उसकी वजह से न्यूरोलॉज सॉरी न्यूरोलॉजिकल डिजीज़ देखना देखने को मिला। आ, इन ये इनका जो दिखने में जो थे ये, ये they are इनका साइज़, इनका they look like virus, virus की तरह दिखते हैं, इसलिए इनको नाम दिया गया प्रोसेंक और प्रियोन्स, प्रोसेंक एंड प्रियोन्स। ओके, इनमें जो ऑर्गेनिज्म में होने वाली बीमारी, ऑर्गेनिज्म में होने वाली बीमारियों में से एक इम्पॉर्टेंट बीमारी जो थी वो bovine spongiform encephalopathy, bovine spongiform encephalopathy एक डिजीज़ इसकी वजह से पाई गई। और जो कैटल्स में होने वाली बीमारी थी वो मेडकाउ डिजीज़ कैटल्स में देखने को मिली। और इंसानों में जो डिजीज़ इसकी वजह से मिली वो था क्रूट सेफ सॉरी Creutzfeldt Jakob disease, Creutzfeldt Jakob disease इसकी वजह से मिलने वाली बीमारियों के नाम। ओके, ये फोल्डेड प्रोटीन की वजह से जो बिल्कुल वायरस की तरह ही देखने में था, उसके वजह से हुआ। ओके, नेक्स्ट टॉपिक इसी के अंदर हमारा है लाइकन, जिसको हम पहले पढ़ चुके हैं लाइकन को, बट हल्का सा मैं फिर भी एक बार टॉपिक दिया है तो वापस मैं आपको बता देती हूँ। नेक्स्ट टॉपिक है लाइकन। देखिए लाइकन एक्चुअली एक माइकोबायंट है, आ, ये सिम्बायोटिक है, माइकोबायंट और फाइकोबायंट दोनों को मिला के बनता है, यानी एल्गी और फंगस, इन दोनों को मिला के बनता है एक स्ट्रक्चर जो सिम्बायोटिक होता है, जिसका नाम है लाइकन। ओके, एल्गी और फंगस दोनों को मिला के एल्गी के जो पार्ट इसको इसमें पार्टिसिपेट करते हैं उनको कहते हैं फाइकोबायंट, और फंगस के जो करते हैं उनको कहते हैं माइकोबायंट। ओके, एल्गी जो है वो ऑटोट्रॉपस है, जो फूड खुद बनाता है, फोटोसिंथेसिस करता है। फंगस जो है वो हिट्रोट्रॉपस है, they do not make their own food but they depend on algae for their food. तो फंगस का क्या काम है? फंगस का काम है एब्जॉर्ब वाटर। ओके, और सबसे इम्पॉर्टेंट काम, सबसे इम्पॉर्टेंट बात लाइकन की ये है, जहाँ पॉल्यूशन होगा वहाँ ये नहीं उगते। तो lichens are good pollution indicators, जहाँ भी होगा ये वहाँ नहीं उगेंगे जहाँ पॉल्यूशन होगा। ओके, आ, तो ये लाइकन था। Algae prepare food for fungi and fungi provide shelter and absorb minerals, nutrition, water for the algae. Okay, तो ये आज जो आपके बायोलॉजिकल Classification का टॉपिक, लास्ट टॉपिक था। अ, अगली वीडियो में हम नए चैप्टर के साथ मिलेंगे और आज के लिए इतना ही। Thank you.